एशिया में यौन कर्मियों के सबसे बड़े बाजार कोलकाता के सोनागाछी में कभी भी सन्नाटा नहीं होता था, लेकिन कोरोना वायरस का खतरा सामने आने के बाद यहां सन्नाटे का आलम है। क्या दिन और क्या रात, सब समान है। इससे यहां रहने वाली यौन कर्मियों के सामने भूखों मरने की नौबत आई। कोलकाता में इन यौन कर्मियों के संगठन दुर्बार महिला समन्वय समिति का कहना है कि पहले जहां इलाके में रोजाना 35 से 40 हजार तक ग्राहक आते थे, वहीं अब ये तादाद घटकर 500 से भी कम हो गई। इससे देह व्यापार के जरिए रोजी रोटी चलाने वाली महिलाओं को भारी दिक्कत हो रही है। इसके अलावा यहां इस पेशे की वजह से हजारों एजेंटों, रिक्शा वालों, दुकानदारों की रोजी रोटी भी चलती थी, लेकिन अब सब ठप है। इलाके में मकानों के किराए 5,000 से 75,000 तक है, लेकिन जब 2 जून की रोटी के लाले पड़े हों तो किराए के बारे में कौन सोचता है। कोरोना वायरस ने पहली बार इस सदाबहार लाल बत्ती इलाके के भविष्य पर सवाल या निशान लगा दिया। पश्चिम बंगाल की लगभग 5 लाख यौन कर्मियों के सामने ऐसी ही मुश्किल परिस्थिति मुंह बाए खड़ी है। सोनागाछी इलाके में 11,000 यौनकर्मी स्थायी तौर पर रहती हैं। सरकार ने अब तक इस मुद्दे पर कुछ नहीं कहा। राज्य की महिला और शिशु कल्याण मंत्री शशि पांजा कहती हैं, सरकार सोनागाछी में रहने वाली महिलाओं को भोजन मुहैया कराने पर विचार कर रही है। News desk, great nation news.
Studio.